साथियों, टैक्स में कमी और प्रक्रिया में सरलता के साथ-साथ जो सबसे बड़े सुधार किए गए हैं वो ईमानदार टैक्स पेयर की गरिमा से जुड़े हैं, उनको परेशानी से बचाने से जुड़े हैं। आज भारत दुनिया के उन चुनिंदा देशों में है जहां टैक्स पेयर के अधिकारों और कर्तव्यों दोनों को कोडिफाई किया गया है, उनको कानूनी मान्यता दी गई है। टैक्स पेयर और टैक्स कलेक्टर करने वाले के बीच विश्वास बहाली के लिए, पारदर्शिता के लिए ये बहुत बड़ा कदम रहा है। जो व्यक्ति अपना श्रम, अपना पसीना देश के विकास में लगा रहा है, अनेक देशवासियों को रोजगार दे रहा है, वो हमेशा सम्मान का अधिकारी है। और मैंने 15 अगस्त को लाल किले से भी बड़े आग्रह और सम्मान के साथ इस बात का जिक्र किया था। देश के वेल्थ क्रिएटर की जब मुश्किलें कम होती हैं, उसे सुरक्षा मिलती है, तो उसका विश्वास देश की व्यवस्थाओं पर और ज्यादा बढ़ता है। इसी बढ़ते विश्वास का परिणाम है कि अब ज्यादा से ज्यादा साथी देश के विकास के लिए टैक्स व्यवस्था से जुड़ने के लिए आगे आ रहे हैं। सरकार किस तरह टैक्स पेयर्स पर भरोसा करके चल रही है, इसका एक और उदाहरण मैं आज आपको देना चाहता हूं। साथियों, पहले व्यवस्था ऐसी थी कि देश में जितने भी लोग या कारोबारी income tax return file करते थे, उनमें से अधिकांश को आयकर विभाग की स्क्रूटिनी का सामना करना पड़ता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब सरकार की सोच ये है कि जो income tax return file हो रहा है उस पर पहले पूरी तरह विश्वास करो। इसी का नतीजा है कि आज देश में जो रिटर्न फाइल होते हैं उनमें से 99.75% बिना किसी आपत्ति के स्वीकार कर लिए जाते हैं। सिर्फ 0.25, सिर्फ 0.25 प्रतिशत मामलों में ही स्क्रूटिनी कराई जा रही है। ये बहुत बड़ा बदलाव है जो देश के टैक्स सिस्टम में आया है।